नमस्कार दोस्तों मैं असोक सर एसी सी फुलप्रास में आपका स्वागत करते हूं फ्रेंट्स साथ के कलास में हम लोग कलास 12 के हिंदी सौ मार्क्स के गद खंड का दसमा चेप्टर जू ठन जिसके लिखक उम प्रकास वाल में कीजिए कि आपजेक्टिव क्वेस्टन एंसर क तो कलास शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकन को दावा ले ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो फ्रे कि दूसरा कुशन है कि वालमिकी का जन्म कब हुआ था उंप्रकास वालमिकी जी का जन्म कब हुआ था तो वालमिकी जी का जन्म फ्रेंट्स हुआ था 30 जून 1950 को था तो अप्सन ये सही है अगला कुछन है कि उन्प्रकास वाल में कि हिंदी के किस आंदोलन से जुड़े महत्वपूर्ण रचनाकार है उन्प्रकास वाल में कि हिंदी के किस आंदोलन से जुड़े महत्वपूर्ण रचनाकार है तो फ्रेंड्स यह दलित आंदोलन से जुड़े हैं इसलिए दलित आ माइदान में जारू लगाने गया कौन रोते रोते माइदान में जारू लगाने गया तो इसका अप्शन होगा कि ओम प्रकास वाल में की अप्सन बी सही है अगला कुशन है कि ओम प्रकास वाल में की के हाथ से जारू किसने चीन कर फेक दी तो यहां पर अप्सन हमारा है कि राधा चरन ने बाभू लाल ने स्याम चरन ने या काली राम ने तो फेंट्स यहां जो चार अप्सन है राधा चरन ने बाभू लाल ने स्याम चरन ने और काली राम ने तो अप्सन होगा काली राम ने डी सही है अगला कुशन है कि एक रोज ओम प्रकास वाल में की को किस हेड मास्टर ने कमड़े में बुलाया यहां चार अप्सन है सेड मास्टर का नाम था चंदू राम, अप्शन ए सही, आगला है कि उम्प्रकास वालमिकी के पिता का नाम क्या है, उम्प्रकास वालमिकी के पिता का नाम क्या है, छोटन लाल, राज लाल, राम लाल, फिर इन में से कोई नहीं, तो फ्रेंट्स उम्प्रकास वालमिकी के पिता जी का नाम छोटन लाला था यह उप्सन सही है यह उप्सन सही है अगला है उम्प्रकास वालमिकी के माता का नाम क्या है उम्प्रकास वालमिकी के माता का नाम क्या है तो friends, option है 4, जो आपके सामने है, कुंती देवी, सकुंती देवी, मकुंधी देवी, इन में से कोई नहीं, तो friends, उन्प्रकास वालमिकी के माता का नाम मकुंधी देवी है, option C सही है, अगला है कि दलित साहित सौंदर्य सास्त्र के रचनाकार कौन है प्रेमचंद सुधर्शन पर सुधर्शन होगा सुधर्शन अगला होगा उम्प्रकास वाल में की और अगला होगा जग जीवन राम तो friends यह जो दलित साहित सौंदर्य के रचनाकार है वैं उम्प्रकास वाल में कीजिए अगला है अब और नहीं वाल में की की कैसी कृति है कहानी है कविता है उपन्यास है यह निबंध है तो फ्रेंड्स अब और नहीं वालमेकी जी की कविता है क्या है कविता है तो अर्था बी है ऑप्शन बी नमर सही है यह कविता है यह सही है अगला है कि जूठन किस चेतना की रचना है पहला राजनितिक चेतना की धार्मिक चेतना की दलिक चेतना की सांस्कृतिक चेतना की कि फ्रेंच जूठन है कि राजनितिक चेतना की रचना है कि अप्शन ए सही अगला कुश्चन है उम्प्रकास वालमकी की रचना कौन सी है उम्प्रकास वालमकी की रचना कौन सी है ए है रोज बी प्रगीत और समाज शी जूठन और डी उसने कहा था फ्रेंच उम्प्रकास वालमकी की रचना है वह है जूठन सी सही है अगला ओम्प्रकास वालमकी को उनिस्टो तिरावे में कौन सा पुरस्कार मिला पहला अप्शन मर्तव ए नम्मर डाक्टर अंबेड का राष्टिय पुरस्कार बी है परिवेश सम्मान सी जाइसरी सम्मान तो फ्रेंच इन तीनों अप्शन में जो सही है वह है डाक्टर अंबेड कर राष्टिय पुरस्कार अप्शन ए बिल्कुल सही है और अगला है कि उम्प्रकास ने किसे नाट्य साला की अस्थापना की उम्प्रकास वालमिकी ने किसे नाट्य साला की अस्थापना की वह है प्रेंचंद मंच रंग साला मेघ दूत इन में से कोई नहीं तो अप्शन सी सही हमारा मेघ दूत कि जूठन में चित्रन हुआ है राजनितिक विजम बना का सेक्षिक परिवेश का सामाजिक विसमता का और एतिहासिक चेतना का तो फ्रेंच जूठन में जो चित्रन हुआ है वह सामाजिक विसमता का अप्शंसी सही होगा अप्सन C क्या होगा सही होगा अगला है कि उम्प्रकास वालमिकी का जन्म कहा हुआ था उम्प्रकास वालमिकी का जन्म कहा हुआ था बरला उत्तर प्रदेश बलिया उत्तर प्रदेश सी बिथान बिहार डी मुझपर पूर बिहार तो फ्रेंट्स इसका जो जन्म हुआ था उन प्रकास बाल में की जी का वह यूपी में हुआ था अर्थात बारला कुत्तर प्रदेश option A सही होगा अगला है जूठन क्या है रेखा चितर है सब चितर है कहानी है या फिर आत्म कत्ता तो फ्रेंट्स जूठन जो है वह आत्म कत्ता होगा अप्सन D सही है, अप्सन D बिल्कुल सही है, अगला है कि उम्प्रकास वालमिकी को किस वर्स कथाकरम सम्मान दिया गया, उम्प्रकास वालमिकी को किस वर्स कथाकरम सम्मान दिया गया, option A 1995 में B 2000 में C 2005 में और D 2006 में तो friends चारो option में से कौन चा होगा तो 2000 में अर्था B option बिल्कुल सही है अगला question है एक उन प्रकास वाल में की क्या चाहते हैं उन प्रकास वाल में की क्या चाहते हैं भेद बुद्धी पर्टी की समाज व्यवस्था में आमूल परिवर्तन जो भेद के आधार पर जो ये समाज का व्यवस्था है उसमें परिवर्तन चाहता है चाहता है कि समाजिक वैचारिक जागरन, मतलब समाजिक वैचारिक जागरन चाहता है, उसकी समाज के विचार में जागरन हो, जागरित हो समाज, उतने विचार को बदले हैं, अगला चाहता है, मानवाध ही कारवाद या उपरोक्त सभी, तो फ्रेंट्स वों प्रकास वाल मे किजी चाहते हैं कि भेद बुद्धी पर टिकी जो समाज की वेवस्ता है उसमें आमूल परिवर्तन हो जाए अर्था तो अप्ON yeah बिल्कुर सही है अगला की जलित शाहित का संधर ये वे शांष्त किसकी अगला है कि जूठन के हेर मास्टर का नाम क्या है जूठन के हेर मास्टर का नाम क्या है तो अप्शन एक काली चरन बी काली कांत सी काली राम और डी इन में से कोई नहीं तो फ्रेंड्स जो जूठन सिर्सक है उनके जो हेर मास्टर है उनका नाम है काली राम अप्शन बी बिल्कुल सही है अगला ओम प्रकास की आत्मकथा का नाम क्या है ओम प्रकास की आत्मकथा का नाम क्या है ए सलाम घुस पैठिया, बी दलित का साहित एक सौंदरिया, सी सदियों का संताप, और डी जूठन, तो उम प्रकास की जो आत्म कता है, वो है जूठन, ऑप्सन डी बिलकुल सही, यह है जूठन, एबल एंसर होगा, ऑप्सन डी सही है, चलते फ्रेंट्स अगला कुछिन, अग उम प्रकास वालमिकी में कौन सा पुरसकार नहीं मिला, उम प्रकास वालमिकी को, कौन सा पुरसकार नहीं मिला, तो यहां पर जो अप्सन है, जैसरी सम्मान, परिवेश सम्मान, और C में है कि A और B दोनों, और D में है भारत रत्न, तो फ्रेंट्स उम प्रकास वालमिकी ज तो भारत रतन सम्माने नहीं मिला था शीलिए एपसञ्ट डी है उपसाइब्सेए का है अगला है कि हेड मास्टर जी का नाम क्या था तो फ्रेंणे पीछे पर podr यह है कि यह हो जाएगा काली रांप ऑप्सन्बी कि सही है अगला है यह ऐसे थे रहा तो यह कांदानी काम किसने कहा, A. सुखदेव सिंग त्यागी जी ने, B. हेड मास्टर जी ने, C. लेखक के पिता जी ने, इन में से कोई नहीं, तो friends तेरा तो ये खांदानी काम है, ये कहा था हेड मास्टर जी ने, इसलिए option B. सही है, अगला, सुरंदर सिंग की बुवा, सुखदेव सिंग की ल मा, बहानी आचाची, तो friends सुरंदर सिंग की बुवा, सुखदेव सिंग की बेटी लगती थी, क्योंकि friends, सुरंदर सिंग जो था, वो सुखदेव का पोता था, अप्सन A. बिल्कुल सही है, अगला, जनेसर और जस्वीर लेखक के क्या थे? जनेसर और जस्वीर लेखक के क्या थे? अप्सन A. चाचा, B. भाई, C. दादा, D. दोस्त, तो friends जनेसर और जस्वीर लेखक के भाई थे, ये दोनों क्या थे? भाई थे, इसलिए अप्सन B. सही होगा, अगला, लेखक एक दिन अपनी तुलना किस से करते हैं? लेखक एक दिन अपनी तुलना किस से करते हैं? मा से? पिताजी से? जहारू से या भाई से? तो friends जहारू से करते हैं. इसलिए अप्सन C. सही है. अगला, जस्वीर देहरादून में किसके घर गय थे? जस्वीर देहरादून में किसके घर गय थे? अप्सन A. मामा के, B. भाई के, C. चाचा के, और D. इन में से कोई नहीं. तो friends जस्वीर देहरादून में अपने मामा के घर गय थे? अप्सन A. सही होगा. किसका बाईल खेत से आते समय राष्ते में गिर परा? किसका बाईल खेत से आते समय राष्ते में गिर परा? A. सुरंद्र का, B. ब्रमादेव का, C. बलवीर का, और D. सुखवीर का, तो फ्रेंट्स जो बायल गिरा था, वो था ब्रमादेव का, option B. बिल्कुल सही है, अगला है, लेखक को परिवेश सम्मान कम मिला था? option A. 1992, option B. 1993, option C. 1994, option D. 1995, तो फ्रेंट्स का है, कि लेखक को जो परिवेश सम्मान मिला था, वो मिला था 1995 में, चलिए option D. सही है, अगला है, छूड़ी पकरते ही किसके हाथ का परहे थे? छूड़ी पकरते ही किसके हाथ का परहे थे? A. लेखक का, B. मामा का, C. चाचा का, D. मा का, तो फ्रेंट्स जो छूड़ी पकरते ही सम्मान हाथ का परहा था, वो था लेखक का, option A. सही है, अगला है, कि चाचा ने खाल को किसमें बांद दिया था? चाचा ने खाल को किसमें बांद दिया था? अप्सन ए, जोला में, B. चादर में, C. गमचा में, और D. बोरा में, फ्रेंट्स चाचा ने खाल को चादर में बांद दिया था? अप्सन B. सही है, अगला है, लहरों के राजहंस किसकी रचना है? लहरों के राजहंस किसकी रचना है? तो फ्रेंट्स ये जो है, option देखिए, गुलेरी जी की, माथूर जी की, वालमिकी जी की, या मुहन राकेस की, फ्रेंट्स लहरों के राजहंस जो रचना है, वो है मुह लेखा की बहन का नाम था पहला चाया बी राधा सी माया डी गीता तो फरंस इन चारों में से जो लेखा की बहन का नाम था वह था माया अप्शन सी बिलकुल सही है अगला सूखी पूडियां कब काम आती थी थन्डा में बी वर्सात में सी गर्मी में और डी सभी रित्मों में तो फ्रेंट्स जो सूखी पूडियों का काम था वह था वर्सात में इसलिए अप्शन बी सही है अगला सुखदेव सिंग्त्यागी का पोता कौन था सुखदेव सिंग्त्यागी का पोता कौन था तो फ्रेंट्स पीछे भी हमने क्वेस्टन पढ़ाता है साही question पढ़ा था उसमें भी हमने option दिखा दिया था क्या होगा फिलहाल आप इन में से चून सकते हैं चारों में से कौन सा है A. सुरंदर सिंग B. मुंसी जी C. मोहनलाल D. सोहनलाल तो friends पीछे हमने कहा था कि सुरंदर सिंग जो है सुखदेव सिंग का पोता है बू अबला question तो यहाँ पर क्या होगा friends इसका जो पोता है वो है सुरंदर सिंग option A. सही है question अगला है headmaster ने किसकी गर्दन दबोच लिए headmaster ने किसकी गर्दन दबोच लिए मुंसी जी की लेखक की लेखक के पिता जी की A. और B. दोनो तो friends यहाँ पर क्या है कि लेखक के पिता जी लेखक को पैर से मुंसी जी कहा करते थे तो friends मुंसी जी और लेखक दोनो तो एक ही है इसलिए option D. सही होगा अगला question है कि मुंसी जी कौन थे मुंसी जी कौन थे friends यहाँ पर जो option है वह है पहला headmaster B. सुखदेव C. स्कूल के सिखचक और D. लेखक के पिता जी तो friends मुंसी जी की चर्चा अभी हमने उपर में किया है कि मुंसी जी कौन थे तो लेखक थे option B. सही है अगला question किनकी बात सूनकर लेखक की पत्नी खुश हुई किनकी बात सूनकर लेखक की पत्नी खुश हुई तो option A है लेखक की B. सुरेंदर सिंग की C. लेखक की मा की और D. लेखक के पिता जी की तो friends लेखक की पत्नी खुश हुई थी सुरंद्र सिंग की बात को सून कर अप्सन B सही है अगला एक मरे भैंस या बायल उठाने के लिए कितने लोगों की जवरत होती है एक मरे भैंस या बायल उठाने के लिए कितने लोगों की जवरत होती है अप्सने 3 से 4 अप्सन B 4 से 5 और आप्शन सी 5 से 7 और आप्शन डी चार से 6 तो फ्रंसिस में से क्या होगा कि आप्शन डी होगा एक मरे भैंस या बैल उठाने के लिए 4 से 6 आदमी की जवरत होती है अता आप्शन डी सही है अगला काली राम हेड मास्टर ने गाली दे कर किसको धमकाया था काली राम हेड मास्टर ने गाली दे कर किसको धमकाया अप्शन ए छोटन लाल को अप्शन बी ओम प्रकास वाल मिकी को अप्शन सी सिक्छक को और अप्शन डी गौवालों को तो फ्रेंट्स हेड मास्टर जी ने जो गाली दे कर धमकाया था वह था छोटन लाल को अप्शन ए कि दूसरा सबल क्या था कि ए क्या नाम हुआ बी चुहुडे का है सी छोटन लाल के बेटे और डी तेरा नाम उम्प्रकास है क्या तो फेंट्स है जेड मास्टर जी का जो क्वेस्टन था वह था कि छोटन लाल के बेटे आप्शन सी सही तो फेंट्स इसका जितना महत्पूर्ण क्वेस्टन बन सकता था इस चिप्टर जूठन का मैंने उतना बनाया तो उमीद करते हैं फेंट्स आपको एक क्वेस्टन का अच्छा लगा होगा और फेंट्स आप इसे ध्यान रखकर बोर्ड एक्जाम में अच्छ थैंस पूर वाच्छी